क्या आप सोच सकते हैं कि कोई महिला नौकरी पाने के लिए एक ऐसा घजब का आईडिया निकाले जिसके बाद उसकी नौकरी उसे मिली या नहीं मिली ये तो कहानी में आगे पता रगेगा लेकिन महिला की तरगीब इतनी नायाब थी कि आप देख कर हैरान हो जाएंगे आप देख रहे हैं जब कचब मेरे साथ और मैं हून मिखा नमस्कार यूएस की रहने वाली महिला ने नौकरी के लिए एक ऐसी तरगीब निकाली कि लोग हैरत में पड़ गए कारली पावले निक ब्लैक बर्न ने नई के कमपनी में आविदन के लिए एक खुपसूरत से केक पर अपना रिज्यूम छपवा कर कमपनी में भेज दिया उन्होंने ऐसा क्यों किया चुलिए ये आगे बाते हैं लोग नौकरी बाने के लिए क्या क्या नहीं करते हैं अलग अलग दफतर में अपना बायोडेटर रिज्यूमें प्रिंट आउट लेकर खुमते रहते हैं रिसेप्शन पे घंटों इंतजार भी करते हैं कहीं-कहीं पर तो रिज्यूम डस्ट बिन में पड़ा नजर आता है और कहीं कहीं पर वो फाइलों के नीचे दबता जाता है कहीं तो resume shortlist भी नहीं हो पाता यही सब सोच कर एक महिला ने ऐसी तरकीम निकाली कि वो social media पर वाइरल हो गई उसने अपने resume को भेजने का अनोखा और मीठा अंदास खोश निकाला जो आप सोच भी नहीं सकते कारली पावलेनिक ब्लेक बर्न ने Nike के कंपनी में अपने resume भेजा उसने अवेदन करा लेकिन उसने resume किसी printout पे या फिर mail के जरीये नहीं भेजा उसने एक cake पर अपना resume में छपवाया और कंपनी में भेज दिया कारली ने कुछ दिन पहले अपने social media platform LinkedIn पर एक तस्वीर साजा की इसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से Nike के कंपनी में job के लिए apply किया उन्होंने एक sweet से खुबसूरत cake पर अपना resume प्रिंट कर दिया और फिर उसे company के एक event में भेज दिया दरसल कारली ने एक research में ये पता लगाया था कि Nike के अंदर Valent Labs नाम का एक division है जो Nike के ideas के लिए एक startup incubator है उसमें उसे दिल्चस्पी थी हाला कि उन्होंने ये भी बताया कि company में किसी पद की भरती के लिए कोई vacancy नहीं थी फिर भी अपने बारे में वो उन्हें बता सके इसलिए ये तरीका अपनाया गया केक पर छपे resume के idea के पीछे उन्होंने अपने एक पुराने सहयोगी का जिक्र किया जिन से discussion के बाद उसके दोस्त ने कहा तुम कुछ अच्छा और अलग करती हो तो वैसा ही हो ये जगे creativity के लिए है तो अपनी creativity करो जिस event में कारली नहीं ये cake पहुँचाया था वो वहां के guest list में भी नहीं थे फिर भी रोनहिमत दिखाई और cake बनवाने के बाद delivery agent को पार्टी वाली जगे पर भेचा और front desk पर cake छोड़ देने के लिए कहा फिर resume में छपा के एक company की party में पहुच गया ये party काफी बड़ी थी इसमें Lebron Dreams, Colin Kaepernick समीद कई सारे mega star शों मिल थे अब ये तो पता नहीं कि इस innovative और creative idea के बाद महिला को बिना वाकेंसी के भी job मिली या नहीं लेकिन वागई में idea काफी unique था अजब गजब देख रहे थे आप नमस्कार